Girls power ladies gym, जहां cardio weight management, floor activities, strength और personal training, basic diet and inch card with attractive package के साथ जिम ट्रेनिंग कोर्स पर बीस percent off, smart training plan और फुल बॉडी चेकअप, साथ ही ब्यूटी पार्लर सर्विस और क्लास पर तीस percent off. Fitness and beauty lovers की पहचान है for the best result. Join Girls Power, be fit, be fabulous.
तू भी जानता है, तेरे सुन रहा है।
कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को कबूल करे और फ़लस्तीन को आज़ाद करे।
की पसंदीदा सरजमीन खून से लहूलुहान हो गई, बच्चे यतीम हो चुके हैं, कितनी माएँ बहनें बेवा हो गई, कितनी सरों फ़लस्तीन में किया जा रहा है। ये तेरी अंबिया की और तेरे नबी और रसूल।
तकरीबन सात हजार अड़तीस फलस्तीनियों को मारा गया है।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया की ओर से फिलिस्तीन में जारी बमबारी में होने वाली निर्दोष हत्याओं के विरोध में शहर के आम खास मैदान में दोपहर के वक्त इजराइल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया और फिलिस्तीन के हक में सामूहिक दुआ का आयोजन यहां पर किया गया था। इस कार्यक्रम में पुरुषों के साथ साथ महिलाएं और बच्चों ने फिलिस्तीन का समर्थन किया और अपने हाथों में प्ले कार्ड और फिलिस्तीन के झंडे लेकर इजराइल के खिलाफ यहां पर विरोध प्रदर्शन करते हुए जमकर नारेबाजी भी की गई है। छत्रपति संभाजी नगर के सभी सियासी पार्टियों के नेता भी एक साथ फिलिस्तीन के समर्थन में आए। सांसद इम्तियाज जलील ने कहा है कि बस्तियों में होने वाले इजरायली हमलों से सात हज़ार से अधिक लोग मारे गए हैं, इसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। अनेक शव अब भी मलबे में दबे हुए हैं। इस तरह होने वाली जन और संपत्ति के नुकसान से मासूम निर्दोष लोगों की बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं। अमानवीयता के आधार पर युद्ध को तत्काल रोक देना चाहिए। हजारों निर्दोष लोगों की जान बचाई जा सकती है। सांसद इम्तियाज जलील ने कहा है कि उनमें से कई सारे देश फिलिस्तीन के समर्थन की बात कर रहे हैं, जो वहां भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले कोई भी नहीं थे। इस मुद्दे पर भारत को भी हस्तक्षेप करना चाहिए। इस दौरान आम खास मैदान में प्रदर्शनकारियों के सिरों का समंदर दिखाई दिया। महिलाओं का कहना है कि बेकसूर लोगों पर इजराइल बमबारी कर रहा है, जिसमें सैकड़ों महिला और बच्चों की जान जा रही है। इस युद्ध को रोकना होगा और जिस तरह इजराइल ने फिलिस्तीन के बड़े हिस्से पर अपना कब्जा कर लिया है, उसे वह कब्जा भी वापस देना चाहिए। दुआ के बाद इस प्रोग्राम को ख़त्म किया गया और इसके बाद सांसद इम्तियाज़ जलील और जो यहाँ पर दुआ मांगने के लिए महिलाएं आई थी, उन लोगों ने क्या कुछ कहा है, आपको सुनाते हैं।
पर एहतजाज किया जा रहा है।
आप देखें कि बैतुल मक़दिस और मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन की मुबारक ज़मीनें यहाँ हमेशा से अहले फ़लस्तीन आबाद रहे।
देखिए, सबसे पहले तो मैं भारत देश की निंदा करता हूं कि आज जब यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक रेजोल्यूशन पास करने का निर्णय लिया गया
यहाँ तारीख में कभी भी और किसी भी वक्त इसराइलियों का, सैनिकों का कोई दखल नहीं रहा है।
कि जितने भी सिविलियंस है, आम लोग हैं, चाहे वो गाज़ा के अंदर हो या इसराइल के अंदर हो, उनके कत्ल-आम के ऊपर रोक लगाई जाए।
तारीख में सिर्फ चंद साल है जो उन्होंने यहाँ हुकूमत की है, वरना कबले मसीह और बादल मसीह हमेशा यहाँ पर यहाँ की आबादियाँ रही हैं।
उनको जो मारा जा रहा है, जो आम नागरिकों को मारा जा रहा है, उसके ऊपर रोक लगाई जाए।
यहाँ दरअसल यहूद जो दुनिया में बेसरो सामान थे, इन यहूदियों के जो दुश्मन थे, उन्होंने यहूदियों को फ़लस्तीन में आबाद किया ताकि इस तरह से वो मुसलमानों से और गरीब लोगों से बदला ले सके।
ये यू एन का रेजोल्यूशन था और उस रेजोल्यूशन के अंदर तकरीबन पैंतालीस ऐसे देश थे जिन्होंने एब्सटेन किया। पूरे साउथ एशिया के अंदर सिर्फ एक भारत देश है कि जिसने उसका समर्थन ना करते हुए यू एन के अंदर जो हमारा नुमाइंदा है वो वहां पर एब्सेंट रहा।
तो फ़लस्तीन में इसराइल का वजूद ये इस्तेमारियत का वजूद है, इस्तिबदाद का वजूद है, जुल्म और नाइंसाफी का वजूद है।
यानी कि इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर कोई बेकसूर
हम दरअसल किसी कौम के खिलाफ नहीं है, हम जुल्म के खिलाफ हैं।
बच्चा, कोई बेकसूर आदमी, कोई बेकसूर हमारी बहन का अगर कत्ल-आम हो रहा है तो भारत चाह रहा है कि ये होने दो, ये मरने दो करके उसको।
आप देखें कि हमारा मुल्क भारत, जिस पर अंग्रेजों ने दो सौ साल तक जुल्म और जब्र के साथ हुकूमत की, यही वो अंग्रेज हैं जिन्होंने फ़लस्तीन पर हमला किया, फ़लस्तीन पर कब्जा करके वहां यहूदियों को आबाद किया, वहां पर इसराइलियों को आबाद किया और इसराइली हुकूमत को बरतानिया ने वहां पर ब्रिटिश हुकूमत ने कायम किया और उसकी ताईद उस वक्त के जितने जब्बार और जालिम हुक्मरान थे उन सब ने किया।
ये जब से मामला हुआ है तकरीबन सात हजार अड़तीस फलस्तीनियों को मारा गया है, जिसके अंदर तीन हजार छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं जिनको मारा गया है, जिसमें तकरीबन डेढ़ हजार सत्रह सौ महिलाएं हैं, हमारी बहनें हैं जिनका कत्लेआम किया गया है। तकरीबन पैंतालीस परसेंट लोगों के घर बर्बाद कर दिए गए हैं, पूरे जमीन दोस्त कर दिए गए हैं।
तो दरअसल हम ये बताना चाहते हैं कि जिस तरह हमारे मुल्क अजीम को हमने अंग्रेजों से पाक किया, ऐसे ही दरअसल जुल्म और जब्र के अलमबरदारों से फ़लस्तीन की ज़मीन पाक होना चाहिए।
ऐसे पंद्रह लाख लोग आज बेघर हो गए हैं और उनके लिए अगर यू एन के अंदर रेजोल्यूशन पास किया जा रहा है और इंडिया उसमें शामिल नहीं हो रहा है, उसका समर्थन नहीं कर रहा है, तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा निंदनीय बात है।
फ़लस्तीन में बसने वाले जितने लोग हैं, जो उसके शहरी हैं, चाहे वो यहूदी हो, ईसाई हो या वो हमारे मुसलमान हो, जहाँ मुसलमानों की अट्ठानवे परसेंट थी, आज उनकी आबादी को कत्ल किया गया।
दूसरी बात यह है कि जितने भी अरब ममालिक हैं उनसे जो उम्मीदें की जा रही थी कि वो पूरी ताकत के साथ खड़े रहेंगे, तो कहीं ना कहीं वो कमी हमको महसूस हो रही है।
हर हदीस गज़ा में जो हो रहा है ये जंग नहीं हो रही है, जेनोसाइड हो रहा है। सोचिए कि इस वक्त तक तीन हजार से ज्यादा बच्चे शहीद हो चुके हैं।
आज ये जो एहतजाज किया जा रहा है, ये जो इज्तिमाई दुआ का इंतज़ाम किया जा रहा है, यकीनन हम एक पैगाम दे रहे हैं कि फ़लस्तीनियों के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, जो उनका क़त्ले-आम हो रहा है, वो फ़ौरन रुकना चाहिए।
मैं इस मौके पर आप लोगों की खिदमत में ये बात अर्ज करना चाहता हूँ, कुरान ये कहता है कि जो जालिम है उन जालिमों के लिए दुनिया में कोई जगह नहीं है। अल्लाह का कानून ये है कि जिस कौम के अंदर जुल्म के दायमी पाए जाएंगे अल्लाह उस कौम को हलाक कर देगा।
हम फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं और यहाँ पर जितने लोग इकट्ठा हुए हैं ये कोई एक जात के नहीं है, ये इंसान है और इंसानियत के लिए यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं।
अल्लाह ताला कुरान में यह कहता है कि जुल्म जमीन पर कभी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आप देख रहे हैं कि हजारों फलस्तीनी वो जुल्म जबर का शिकार है, हजारों नहीं लाखों की तादाद, जिनकी मजलूमियत को हम बयान भी नहीं कर सकते, इस कदर वो मुसीबतों का शिकार है।
फ़लस्तीनियों की हिमायत के अंदर बहुत सारे इस मुल्क में रहने वाले बहुत सारे सेक्युलर नॉन मुस्लिम्स ने भी इस बात की तायीद की है कि फ़लस्तीनियों को उनका स्टेट दे देना चाहिए।
लेकिन भाइयों, ये मजलूम फिलिस्तीनी या अपने मुल्क की आज़ादी के लिए, या अपनी ज़मीनों की आज़ादी के लिए, या अपने हुकूक की बाज़याफ्त के लिए ये दरअसल जो जंग लड़ रहे हैं, ये जंग सिर्फ इनकी जंग नहीं, दुनिया के सारे सारे जिंदा ज़मीर इंसानों की जंग है।
इसराइल की ये जो बर्बरियत है जो पिछले कई दशकों से देखने को मिल रही है, ये ख़त्म होनी चाहिए। मैं औरंगाबाद की आवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज उन्होंने यहाँ से एक पैगाम भेजा है अपने फ़लस्तीनी भाइयों को कि इस लड़ाई के अंदर तुम अकेले नहीं है, हम पूरी ताकत के साथ तुम्हारे साथ खड़े हैं।
हमारा मुल्क हमेशा इसकी ख़ारजा पॉलिसी में फ़लस्तीन से हमदर्दी और फ़लस्तीन की रियासत की बाज़याफ्त शामिल रही है।
जी, आपने फ़लस्तीन की हिमायत के लिए कैंडल मार्च भी निकालने का फैसला किया था, लेकिन वो रद्द कर दिया गया है।
बहरहाल चूँकि वक्त बाकी हुआ और हमारे बहुत सारे साथियों ने यहाँ पर उलमा किराम ने और दीगर रहनुमाओं ने इसका खिताब किया है।
देखिए, रद्द नहीं किए थे, हम चाह रहे थे कि एक बुलंद आवाज़ के अंदर एक एहतजाज होना चाहिए। एस आई ओ के नौजवान लड़कों ने इसके लिए बहुत मेहनत की थी।
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मायूस होने की जरूरत नहीं है।
वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि आपका पच्चीस तारीख को, हमारा अट्ठाईस तारीख के दिन, हम चाहते हैं एक ही दिन होना चाहिए।
इंशाअल्लाह अज़ीज़ बैतुल मक़दिस आज़ाद होगा, अक्सा मस्जिद अक्सा आज़ाद होगी, फ़लस्तीन की ज़मीन आज़ाद होगी और फ़लस्तीन पर इंशाअल्लाह अहले फ़लस्तीन को पूरी आज़ादी और बुनियादी हुकूक के साथ जीने का हक हासिल होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़।
उनके इतने कहने के ऊपर हमने कहा कि नहीं, आपकी मेहनत है, हम आपकी मेहनत को सर आंखों पर रखते हैं। और हमने फैसला लिया अल्हम्दुलिल्लाह कि हम एक ही आवाज़ के अंदर एक साथ मिलकर आएंगे। एस I O के तमाम नौजवान लड़कों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और आपके ज़रिए एक बात कहना चाहता हूँ कि फ़लस्तीन को हमारे मदद की ज़रूरत है, फ़लस्तीन को हमारी दुआओं की ज़रूरत है।
आइए कि हम अज़्म करें कि दुनिया में जहाँ जहाँ जुल्म मौजूद है हम उसके खिलाफ खड़े होंगे। हम दुनिया के सारे मज़लूम इंसानों के साथ खड़े होंगे।
हम यहाँ पर बैठकर कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम अज़ कम उनके लिए दुआएं कर सकते हैं।
हम अहले फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं और ताहयात खड़े रहेंगे।
तो इसीलिए हर नमाज के अंदर फ़लस्तीनियों के लिए दुआ करिएगा और यहाँ से हम उन्हें मदद किस तरीके से पहुँचा सकते हैं इस बारे में भी गौर व फिक्र किया जा रहा है, इस बारे में भी चर्चा की जा रही है।
हम अपनी दुआओं में और अपनी अपनी मजलिसों में हमेशा उन, उनको याद रखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। मैं इस मौके पर अपने इन नौजवानों को, अपनी बहनों को और ये हमारे सामने जो तशरीफ फरमा हमारे शहर के अहम लोग हैं, उन सबको मुबारकबाद देता हूँ कि इस
हम इंशाअल्लाह लोगों से चाहेंगे कि जैसा भी जो भी फैसला आता है, जो कोई संगठन, जो कोई ऑर्गेनाइजेशन इसके अंदर पहल करता है, हम पूरी तरह से उनके साथ रहेंगे।
मैं डॉक्टर अस्का खादरी हूँ, मैं ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हूँ।
दुरूद शरीफ पढ़ते हुए चलिए भाई, दुरूद शरीफ पढ़िए,
मैं यहाँ पर दुआ के लिए सब तमाम मुसलमान लोगों के साथ यहाँ पर हम सब जमा हुए थे।
दुरूद शरीफ पढ़ते रहें। ख़वातीन जा रही हैं, उनको जाने के लिए रास्ता दें। हमारी ही माएँ बहनें हैं, अगर हम उनका एहतराम नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
हम लोग यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को कबूल करे और फ़लस्तीन को आज़ाद करे।
हम गयूर नौजवान हैं उम्मत के, इस इस गैरत का सबूत दे और फौरन नमाज के लिए चलते बने।
जो जेनोसाइड इसराइल कर रहा है मुसलमानों की, जो जेनोसाइड हो रहा है उसको स्टॉप करने के लिए और सीज फायर के लिए हम लोग यहाँ पर जमा हैं।
हमारी माओ बहनों को रास्ता दें।
अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करे और फ़लस्तीन को आज़ाद करे।
जो लोग डिवाइडर पे खड़े हुए हैं, दीवारों पे खड़े हुए हैं, वो उम्मत मुस्लिमा के
Thank you so much.
जी, आपको लगता है कि हुकूमत की जानिब हुकूमत पर कुछ प्रेशर पड़ेगा इस इस तरह के एहतजाज?
गयूर नौजवान, बाशऊर जवान का सबूत है। बराए मेहरबानी दीवारों से उतर जाएं, आगे आगे चलते रहे, डिवाइडर पे किसी करीब का रश ना करें।
बिल्कुल बिल्कुल पड़ेगा, इसका असर पड़ेगा। जब मुसलमान ज़्यादा तादाद में जमा हो रहे हैं, पूरे आलम में ये सब हो रहा है, तो इंशाल्लाह वैसे भी जो हिंदुस्तान की सरकार है हमेशा फ़लस्तीनियों के साथ रही है और वो मज़लूमों के ख़िलाफ़ खड़ी रही है, तो इंशाल्लाह हमें पूरा यकीन है कि इसका जवाब हम लोग अच्छे से दे सकेंगे और इंशाल्लाह सीज़ फायर होगा।
उम्मत मुस्लिमा की ये पहचान नहीं है कि हम किसी को तकलीफ दें, हमारे किसी अमल से किसी को तकलीफ ना हो, हमारे किसी अमल से किसी का दुख ना, किसी को तकलीफ ना पहुंचे, उसको दुख ना पहुंचे, उसको दर्द ना हो। फौरन आगे बढ़ते जाएं, नमाज आपका इंतजार कर रही है, फौरन मस्जिद में पहुंचे।
Stop the genocide.
Traffic
जी, औरंगाबाद में आपने बहुत बड़े मजमे को देखा। यहाँ पर बूढ़े, बच्चे, बहन भाई और औरतें, छोटे बच्चे सब मौजूद हैं।
चलिए भाई, पूरे नज़्म अखलाक, नज़्म ज़ब्त के साथ बढ़ते रहिए आगे, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए बढ़िए।
असल में जो जंग हो रही है फ़िलिस्तीन के अंदर, वो कटी फटी लाशें बच्चों की और ये सब चीज़ें हमको घरों में बैठकर भी रुला रही हैं। और पूरी दुनिया के अंदर हम देख रहे हैं कि इस एहतजाज के ज़रिए से इस तरह का एहतजाज हो रहा है दुनिया के तमाम ममालिक में, और लोग फ़िलिस्तीन का सपोर्ट करते हुए बता रहे हैं कि जो जुल्म इसराइल की तरफ से हो रहा है उसके ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएंगे और हम उसके ख़िलाफ़ है।
ख़वातीन और माओ बहनों को पहले जाने के लिए रास्ता दे, सारे नज़्म ज़ब्त का ख्याल रखिए।
यहाँ पर भी एक बहुत बड़े मजमे के साथ बहुत सारी तकरीरें हुई हैं फ़िलिस्तीन की वजह से और फ़िलिस्तीन के के ऊपर होने वाले जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए यहाँ बहुत बड़ा मजमा जमा हुआ है और उसके बाद आखिर में दुआ की गई है।
एक नौजवान, एक मुस्लिम नौजवान की शनाख्त के ज़रिए यहाँ से अपने अखलाक का मुजाहिरा कीजिए, मुजाहिरा कीजिए, अपने अखलाक का मुजाहिरा करते हुए दुरूद शरीफ पढ़ते हुए।
हम फ़िलिस्तीन में जिन चीज़ों को देख रहे हैं, जो वीडियोज़ को देख रहे हैं, उस कटी फटी लाशों को हम देख रहे हैं, जुल्म होते हुए देख रहे हैं, उस जुल्म के ख़िलाफ़ हम अपने सा, साथ देते हैं फ़िलिस्तीन का और हम फ़िलिस्तीन के साथ हैं।
तमाम हजरात, पौने पाँच बजे जमात का इंतजाम किया गया है, फौरन मस्जिद पहुंचे। जमात बाजमात नमाज का सत्ताईस गुना ज्यादा सवाब है।
इसी आवाज़ के साथ हम यहाँ हम आवाज़ हैं और हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला फ़िलिस्तीन को आज़ाद करे और इसराइल से क्या जो जुल्म है उस जुल्म को बंद करने के लिए पूरी दुनिया जो है जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए। वो जदीद ज़माने के तमाम जो जदीद ज़माने के जो इंसान हैं जो कहते हैं कि इंसानियत को इस तरह नहीं मारना चाहिए, उनकी भी आंखें खुलनी चाहिए, उन्हें भी जुल्म पर आवाज़ उठाना चाहिए।
इस तरह के एहतजाज से हुकूमत पर कुछ दबाव पड़ेगा?
जी, हिंदुस्तानी हुकूमत हमेशा से जुल्म के ख़िलाफ़ रही है, फ़िलिस्तीन के साथ रही है, तो हम ये मुतालबा करते हैं कि अब भी हिंदुस्तानी हुकूमत को अपनी तारीख़ बरकरार रखते हुए जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना चाहिए और फ़िलिस्तीन का सपोर्ट करना चाहिए।
तमाम हजरात का तमाम हजरात जाते रहे, फौरन फास्ट
आपका नाम?
मेरा नाम खान मुबशरा फिरदौस।
फास्ट निकले। दुरूद।